आप देख रहे हैं जेक्स न्यूस 36 गट खया दोहन कर धमकी देने की अलग अलग धराओं में प्रात पंजिबत किया गया है इस पूरे मामले की रिपोर्ट इंदोर निवासी अर्विन सिंग पनवार ने दर्श कराया है अर्विन सिंग का केवल का विवसाय है इस विवसाय को लेकर पिछले साल 2022 में अगस्त के महनों में अर्विन सिंग ने सेट अप बॉक्स क्लोनिंग कर फरजी आइडे बना कर धोखधरी करने की सिकायत दर्री ठाना में दर्श करायी थी इसकायत के जाच में अमोलक सिंग भाटिया और बबलु सिंग भाटिया का भी नाम समलिप्त पाया गया है इसके मास से इस केस को वापस लेने के लिए अर्विन सिंग पर दबाव बनाया जा रहा है इसी सिले में 9 अप्रेल 2023 को अर्विन सिंग का गुरुगासे दास चौक में होटाल अकास के सामने है कि सकार्पियों में बंदुक की नोख पर अफरन किया गया और केस वापस लेने के लिए धंकाने के साथ 7,0,00 रुपे देने का प्रलोभन देते वे भया धुहन किया गया धंकी देते वे उसे जबलपूर और भुपाल बुलाकर वहां भुपाल के नियाला में अधिवक्ता के माधन से दर्री ठाना में दर्च केस को वापस लेने के के दस्तावेजों पर हस्ताक्षर कर रहाए गया है फिल्हाल कॉर्बा जिले के मानिकपूर चौकी पुलीस ने घटना इस्थाल अपने छेत्र में होने के कारण अर्विंद सिंग की रिपोर्ट पर धारा अलग अलग तरह का लालस देकर मुझे पर दबाओ बना रहे थे कि मैं अफर वापस ले लूँ मेरे मना करने के बाद इन्नों ने नौ कस की राथ को दोके से मुझे होटल आकाश के नीचे बुला कर मेरा अपरण कर लिया और अपरण करने के बाद मुझे धर्रा ढमका कर मुझसे अलग-अलग दस्तवेज़ों पर साइन करवाई मेरा वीडियो बनाया तथा मेरे वोईज रिकॉर्ड करकर इन लोगों ने मुझे ब्लेकमिल करा इसकी शिकायत मैंने मानिकपुर ठाणा चोकी में कर दिये हैं सर मानिकपुर चोकी में एक मामला दर्ज वोगा है भाटे गुरुप बेूपर क्या सर पूल मामला हां चयुदा तारीक को प्रारथी अर्विंदर सिन ने एक फ्यार दर्च कराया है कहना था कि उनको करने भी करके ले गया है जिसमें आठ लोग के खिलापे फ्यार दर्च की थी सर्फ फीर होते की भी बात आई कि है उसमें कुछ अब इस तरह की बात नहीं है भी उसना जानी है